Good evening everyone, welcome back to our channel. मेरा नाम अंशुल है। चले देख लेते हैं कल के लिए क्या price action हो सकता है और मार्केट किस डायरेक्शन में मूव कर सकता है। सबसे पहले देख लेते हैं Nifty. आज Nifty में एक स्लाइट गैप डाउन ओपनिंग मिला था और कहीं ना कहीं ये जो ट्वेंटी टू टू हंड्रेड का जो लेवल था, इसी लेवल पे एक सपोर्ट लेता हुआ ऊपर के डायरेक्शन में गया और जो अपना एक माइनर रेजिस्टेंस लेवल था ट्वेंटी टू थ्री फिफ्टी के पास, इसी लेवल पे रेजिस्टेंस लेके ये दो लेवल्स के बीच में ही आज पूरा दिन ट्रेड किया। अगर हम Nifty का OI देखते हैं तो ट्वेंटी टू थ्री हंड्रेड लेवल पे कॉल राइटिंग का स्लाइट डोमिनेशन देखने को मिल रहा है, पर एक इंडिसिसिव का सिचुएशन देखने को मिल रहा है क्योंकि यहाँ पे पुट राइटर्स भी काफ़ी ज़्यादा है। अगर हम ऊपर देखते हैं तो ट्वेंटी टू फोर हंड्रेड पे एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है और एक जो मेजर रेजिस्टेंस है वो ट्वेंटी टू फाइव हंड्रेड पे है, जहाँ पे एक अच्छा खासा कॉल राइटिंग है प्लस एक राउंड लेवल भी है। अगर डाउन साइड पे देखते हैं तो आज का जो सपोर्ट लेवल था ट्वेंटी टू टू हंड्रेड लेवल, ये एक लेवल एक सपोर्ट की तरह काम करेगा। अगर इसके नीचे देखते हैं तो ट्वेंटी टू थाउजेंड पे एक मेजर पुट राइटिंग के साथ एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल होगा। अगर हम चार्ट पे वापस आके एनालाइज करते हैं तो आज का जो रेंज है, ये रेंज एक वॉलेटाइल रेंज बन जाएगा Nifty में। अगर Nifty फ्लैट खुल के ऊपर के डायरेक्शन में जाता है तो कहीं ना कहीं ट्वेंटी टू फोर एटी फाइव हंड्रेड के पास एक रेजिस्टेंस है, जहाँ पे परसों का एक फॉल देखने को मिला था, तो ये लेवल एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस जैसे बिहेव करेगा, प्लस एक स्ट्रॉन्ग OI रेजिस्टेंस भी है। अगर Nifty डाउन साइड पे आता है तो एक इमीडिएटली आज का जो इंट्राडे लो है, ये लेवल ही एक सपोर्ट की तरह काम करेगा, क्योंकि ये जो गैप था आज के दिन गैप क्लोज नहीं कर पाया, तो कल के दिन यही रेंज का एक फॉल्स ब्रेकडाउन देता हुआ एक सपोर्ट लेके रिवर्सल कर सकता है। अगर इसके नीचे भी देखते तो कहीं ना कहीं ट्वेंटी टू थाउजेंड पे एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल क्रिएट हो सकता है, एक स्ट्रॉन्ग डिमांड जोन क्रिएट हो सकता है, तो ये रेंज एक डिमांड जोन की तरह काम करेगा। अगर Nifty में एक गैप अप ओपनिंग आता है तो फिर से ये रेंज एक वॉलेटाइल रेंज बन जाएगा Nifty में, जहाँ पे नीचे आके जो आज का रेंज था इसी रेंज में आके फिर से थोड़ा वॉलेटिलिटी देखने को मिल सकता है। अगर बुलिश मोमेंटम आता है जहाँ पे ट्वेंटी टू फोर एटी फाइव हंड्रेड के पास थोड़ा सस्टेन करके फिर ब्रेकआउट देता है, तो कहीं ना कहीं फाइव फिफ्टी और सिक्स फिफ्टी के बीच में एक अगले रेजिस्टेंसेज अवेलेबल है Nifty में। अगर Nifty में गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिलता है तो एक सपोर्ट जोन ये लेवल बन जाएगा जहाँ पे एक गैप क्लोज करके एक सपोर्ट लेता हुआ रिवर्स कर सकता है। नहीं तो कहीं ना कहीं ट्वेंटी टू थाउजेंड या ट्वेंटी टू नाइन फिफ्टी के पास एक अगला सपोर्ट या डिमांड जोन क्रिएट हो सकता है। अगर हम Bank Nifty की तरफ देखते हैं तो Bank Nifty में आज पूरा दिन रेंज बाउंड था, प्लस आज Bank Nifty का एक्सपायरी भी था, तो आज एक गैप डाउन खुल के ये जो फोर्टी एट थाउजेंड का जो लेवल है इसी लेवल के बीच में काफ़ी ज़्यादा वॉलेटिलिटी देखने को मिला। अगर हम Bank Nifty के OI की तरफ देखते हैं, जो आज का एक्सपायरी था वो फोर्टी एट थाउजेंड पे स्ट्रॉन्ग पुट राइटिंग के साथ क्लोज हुआ है। अगर हम नेक्स्ट वीक का OI देखते हैं तो फोर्टी एट थाउजेंड पे equal amount of call writers and put writers देखने को मिल रहे हैं, जहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग इंडिसिसिव सिचुएशन देखने को मिल रहा है। अगर हम ऊपर देखते हैं तो फोर्टी एट फाइव हंड्रेड पे स्ट्रॉन्ग कॉल राइटिंग के साथ एक मेजर रेजिस्टेंस लेवल देखने को मिल रहा है। अगर हम डाउन साइड देखते हैं तो इतना पुट राइटिंग नहीं है, एक वीक सपोर्ट लेवल के जैसे दिख रहा है, जहाँ पे एक माइनर सपोर्ट 47,800 का लेवल होगा। अगर हम डाउन साइड देखते हैं तो 47,500 का लेवल एक सपोर्ट की तरह काम कर सकता है, जहाँ पे अगर Bank Nifty इस लेवल के पास आता है तो स्ट्रॉन्ग पुट बिल्डिंग देखने को मिल सकता है। अगर हम चार्ट पे वापस आके एनालाइज करते हैं, जो आज का रेंज है ये रेंज एक वॉलेटाइल रेंज बन जाएगा Bank Nifty के लिए। अगर Bank Nifty फ्लैट खुल के ऊपर के डायरेक्शन जाता है तो इमीडिएटली ये जो 48,300 200 के पास एक रेजिस्टेंस है, जहाँ पे आज का दिन जो गैप क्लोज नहीं कर पाया वो कल गैप क्लोज करके एक रेजिस्टेंस फेस कर सकता है। अगर इसके ऊपर देखते हैं तो कहीं ना कहीं 48,500 600 के पास एक अगला रेजिस्टेंस जोन अवेलेबल है। अगर Bank Nifty नीचे के साइड आता है तो इमीडिएटली 47,800 के पास जहाँ पे थोड़ा सा पुट trading देखने को मिला था, ये लेवल एक सपोर्ट की तरह काम कर सकता है। और प्रीवियस trading सेशन में भी यही लेवल से एक बाइंग मोमेंटम देखने को मिला था, एक स्ट्रॉन्ग बाइंग मोमेंटम देखने को मिला था। अगर इसके नीचे आता है तो कहीं ना कहीं 47,500 के पास एक अगला सपोर्ट जोन, एक अगला राउंड लेवल सपोर्ट जोन बन सकता है। अगर Bank Nifty में गैप अप ओपनिंग देखने को मिलता है तो फिर से ये रेंज थोड़ा सा वॉलेटाइल रेंज बन जाएगा, जहाँ पे एक ट्रैपिंग सिनेरियो बन सकता है। एक मेजर बाइंग 48,500 के ऊपर देखने को मिल सकता है, जहाँ पे 48,900 या 49,000 का जो राउंड लेवल है, ये लेवल एक अगला मेजर रेजिस्टेंस जैसे बिहेव करेगा, जहाँ से परसों का एक फॉल देखने को मिला था, तो ये लेवल एक इंपॉर्टेंट लेवल जैसे बिहेव करेगा। अगर Bank Nifty में गैप डाउन खुलता है फिर से तो कहीं ना कहीं 47,500 का लेवल ही एक मेजर डिमांड जोन या मेजर सपोर्ट लेवल की तरह काम कर सकता है। अगर इसके नीचे आता है तो डायरेक्टली 47,000 का जो अगला राउंड लेवल है, ये लेवल एक मेजर डिमांड जोन की तरह बिहेव कर सकता है। तो ये होगा हमारा एनालिसिस कल के लिए। Thank you.